बात करते हैं दिली के राजेंद्र नगर के एंकाउंटर की, इस एंकाउंटर का सच क्या है? ये सवाल अब काफी बड़ा हो गया है क्योंकि मुद्भेड की जगा का CCTV फुटेज सामने आ गया है फुटेज को देखकर पुलिस के कई दावे थोड़े से कमजोर नजर आ रहे हैं लेकिन पुलिस कमिशनर का दावा है कि उनका महकमा कुछ भी छिपाना नहीं चाहता ये तस्वीरें दिली के सागर रतना रेस्टोरेंट के अंदर की हैं रेस्टोरेंट के अंदर का CCTV फुटेज और एंकाउंटर का कच्चा चिठ्था तारीक 16 मई 2015 और वक्त रात के 8 बच कर 14 मिनट इस टेबल पर कुछ लोग बैठे हैं और काले कपडों में बैठा ये शक्सी मनोज वशिस्थ है और इसी वक्त रेस्टोरेंट के गेट से कुछ लोग अंदर दाखिल होते हैं ये लोग दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के लोग हैं जो सादे कपलों में आए हैं स्पेशल सेल के करीब 4-5 लोग उसी टेबल के ओर बढ़ते हैं जिस पर मनोज कुछ लोगों के साथ बैठा है एक पुलिस वाला मनोज के नस्दीक पहुँचता है और बाकी आसपास खड़े हो जाते हैं मनोज से इस पुलिस वाले ने जैसे ही कुछ कहा वो अपनी जगे से उठकर भागने लगता है लेकिन सारे पुलिस वाले उस पर तूट पड़ते हैं चारों तरफ अफरा तफरी मत जाती है भागने के चकर में मनोज नीचे गिर जाता है और उसके साथ एक पुलिस वाला भी नीचे गिर जाता है चन सेकंड में पुलिस वाला उठकर खड़ा होता है इसके बाद के वीडियो में साफ नहीं है कि आगे क्या हुआ बस इतना ही समझाता है कि मनोज नीचे गिरा हुआ है और पुलिस वाले अब उससे दूर हटने लगते हैं यानि मनोज को अब तक गोली लग चुकी है 29 सेकंड के इस वीडियो से कई सवालों के रवाब नहीं मिलते मसलन गोली कब चली और किस ने चलाई मनोज ने गोली चलाई या नहीं उसके पास पिस्टल थी भी या नहीं उधर पुलिस कमिशनर कह रहे हैं कि मामले में पुलिस के पास छिपाने को कुछ नहीं तो मनोज के परिजन पुलिस पर फर्जी एंकाउंटर के आरूप दोहरा रहे हैं मेरे ख्याल में कोई स्वालों के घेरे में नहीं है तो मैं सरफ यह आपको बताना चाहूंगा एक वाज जैसे इन्वेस्टिकेशन कंप्लीट हो जाएगी आपके सामने जो है सारी पिक्चर जो है क्लियर हो जाएगी और वैसे भी वैसे इसमें कोई जो फैक्ट्स है इसमें बड़े क्लियर है उन लोगों ने उसके बावजूद भी एक तो प्रीप्लान मडर किया उसको तथाकतित इनकाउंटर का नाम दे दिया उसके बाद वो पुलिस उन एविडांस को तो डिस्टोय करने की कोसिस कर लिए और नया कुछ किरियेट करने की कोसिस कर लिए तो क्या है इस इनकाउंटर का सची जानने के लिए हमाई साथ स्टूडियो में गौतम कॉल साब मौजूद है इसके लावा कुछ और खास मेमान भी हमाई साथ जुड़ेंगे हमारे दो समवादाता हमाई साथ जुड़े हुए है पीएचक्यू से वरुन जैन हमें जानकारी देंगे कि इन्वेस्टिगेशन कहा तक पहुँचा है और क्या कुछ किया जा रहा है इस मामले में रजनीश भी पीएचक्यू से हमें बताओेंगे कि परिवार कमिश्णर से मिलने के लिए गया है दिली पुलिस से मिलने के लिए गया है क्योंकि वो चाते हैं कि सी बी आई जाँच इस पूरे मामले की होनी चाहिए सभी से बादचीत करेंगे क्या है इस एंकाउंटर का सच जाने की गोली के एंकाउंटर की CCTV फुटज सामने आ गई है और इस फुटज से कई सारे सवाल भी खड़े हो रहे हैं क्या सवाल है जो कि इस फुटज को देखने के बाद खड़े हो रहे हैं सबसे पहला सवाल है कि वीडियो से ये साफ नहीं है कि गोली कब चली, किसने पहले चलाई, मनोज ने गोली चलाई या फिर नहीं ये भी साफ नहीं है, मनोज के पास क्या पिस्टिल थी, ये भी समझ में नहीं आ रहा है इस फुटिज से, इसके लावा पास पहुँचने के ब आसानी से घेरा नहीं जा सकता था मनोज वशिष्ट को पुलिस पीछे से काबू कर रहे थे तो मनोज ने गोली आखिर कैसे चला दी जो वीडियो सामने आया है वो 29 सेकंड का है 29 सेकंड के इस वीडियो में मनोज भागते ही गिर जाता है तो उसने गोली कब चलाई होगी ये भी साफ नहीं हो पा रहा है मनोज के गिरने के बाद उस पर आसानी से काबू भी पाया जा सकता था काबू करने के लिए मनोज के हाथ या पैर में क्यों नहीं गोली मारी गई क्यों सिर पर गोली मारी गई वीडियो में मनोच के टेबल के सामने बोड होने की वज़े से पूरी तस्वीर ठीक से साफ नहीं हो पा रही है रेस्टरॉन में क्या कोई और CCTV कैमरा नहीं लगा था जिसकी फुटेज ज्यादा साफ हो और जिससे और ज्यादा चीज़ा निकल कर सामने आ सकते यह बहुत सारे सवाल है जो की इस CCTV फुटेज से खड़े हो रहे हैं मारे दो समवादाता इस वक्त हमाई साथ बने हुए हैं साती गौतम कॉल साब हमाई साथ स्टूडियो में जुड़े हुए हैं एश्वर्या भाती जो की काड़वकेट हैं वो भी हमारे साथ जुड़ी हु इसकी वज़े से ठीक से बोर्ट की वज़े से ठीक से दिखने ही रहा है क्या हो हो रहा था बहुत सारी चीज़े साफ नहीं हो रही है CCTV फुटेज से जो CCTV आया है आपको अताने आप देखेंगे जो करीब आठ से दस सेकिंड करे इंसिडेंट है जिसमें की पूरी की पूरी घटना हो जाती है मनोज वजीश के पास तक पहुचते है तब एक भगदर कासा महौल होता है मनोज उटके बांगते है और वो गिर जाता है पुलिस शुरुआ से ये बात कहा रही थी कि उनके पास CCTV फूटेज है वो इस बात को आसानी से प्रूव कर देंगे कि पहली फायर मनोज ने किया था उसके बाद ये एंकाउंटर में पुलिस की तरफ से गोली चली है क्योंकि लगतार पुलिस सवालों के घेरे में थी CCTV फूटेज से कही साफ नहीं होता बिल्कुल चली आप से मैं ये पूछना चाहूंगी कि CCTV फूटेज जो है ये भी आपने इस वक्त देखा सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या वाकई इस एंकाउंटर को अंजाम देने की जरुआ थी क्योंकि जिस तरह से इस इंकाउंटर को जो रेस्टरांट है आने जाने का एक ही रास्ता है किया आसानी से दबोचा नहीं जा सकता था मनोज वशिश को ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। जब फ्रेम बरा फ्रेम जब इसका एक्जामनेशन होगा तो कुछ सामने बात आजाएंगी। इसके अलावा पिस्टिल थी के नहीं थी ये तो पूलिस जवाब अभी भी से दे सकती है क्योंकि जब मौके पे जो लिया गया है वहाँ पे एक्जामनेशन किया है और इसकी जमा तलाशी ली गई होगी मरने वाले की तो वो पिस्टल जो है अगर थी तो वो सामने आ जाएगी ये तो पता है कि ये पिस्टल जो है ये मनोज ने अपने जिले बाकपत से जो था दो हजार तीन में इसका लाइसन्स लिया था पर ये पांच पुलिस वाले जो वाँ थे और उसके बावजूद इन्होंने जो हरकत की है वो पहला शक तो ये दिखा देती है कि पुलिस ने जो करवाई की वो शायद कुछ जादा ही मुश्टेदी कर दी पर अब ये भी देखना है कि जो इन्वेस्टिगेशन अब क्योंकि स्पेशल स्टाफ को दे दी गई है और उनमें जो जो नुक किये गए हैं लोग वो अच्छे माने जाते हैं इन्वेस्टिगेटर लेकिन फिर भी परिवार इस बास से संतुश नहीं है वो नहीं वो चाते हैं कि BI जाच करें चलिए याश्वरिया के पास भी आउंगी जाँगे च्छुँदा है दिली इंकाउंटर का सच यह हम जानने की कोशिश कर रहे हैं इस वक्त हमारे से वादा था रजनीश भी पीएच्क्यू से हमाई साथ जुड़े हुए रजनीश परिवार तो पहले दिन से पहले घंटे से बात कह रहा है कि यह जो पूरा इंकाउंटर है इस पर वो सवाल खड़े कर रहे हैं वो चाहते से कुछ दिर पहले पंदरा से 20 मिनट पहले जो सीपी दिली हैं बीएस बसी वो भी पहुच रहे हैं इस समय मनोच के परीजन और सीपी दिली के बीच ऊपर जो है उनके आफविस में बातचीत चल रही है मनोच के परीजन अपनी मांगे सीपी के सामने रखना है कि जो लोग इंकाउंटर में शामिलते हैं उनके खिलाब भी मामला गल्च किया जाए है अभी तक जो बातचीत चल रही है जब मनोच के परीजन नीचे आएंगे उसके बाद वो हमसे बात करेंगे तब पता चलेगा कि जाने के लिए वारुन आपका भी शुक्रिया गौतम कॉल साभ आपका भी शुक्रिया हमाई साथ जुनने के लिए क्या सच है इस एंकाउंट